नमस्कार, मैं doctor Girish Kakade, consultant rheumatologist हूँ sahyadri hospital के साथ। मैं आपको आज arthritis क्या होता है और उसे ठीक करने के लिए क्या उपाय है इसके बारे में थोड़ा बताऊंगा। तो arthritis, जिसको आ, हिंदी में गठिया या मराठी में संधिवात ऐसे बोले जा, बोला जाता है, तो joint pain उसका मेन सिम्टम होता है। तो ये arthritis मेनली दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला जो होता है कि उम्र के हिसाब से घिसाव होना जोड़ों में या फिर hip join में या हाथों के जॉइंट में, जो यूजुअली ओल्ड एज के पेशेंट्स में पचास के या साठ उम्र के बाद में देखा जाता है। और दूसरा प्रकार जो रहता है arthritis का, जिसमें जोड़ों में सूजन आना और सुबह stiffness लगना ये होता है, इनको हम Inflammatory arthritis ऐसे बोलते हैं। तो मेनली ये दो प्रकार होते हैं। एक होता है घिसाव की वजह से उम्र के हिसाब से जो होता है वो, और दूसरा arthritis जो होता है कि इन्फ्लेमेशन की वजह से Inflammatory arthritis होता है वो। तो हम आज बात करेंगे ये Inflammatory arthritis उसके बारे में। तो Inflammatory arthritis मतलब क्या होता है? तो अपनी जो इम्यून सिस्टम रहती है, इम्यूनिटी जिसको प्रतिकार शक्ति बोलते हैं, उसका काम होता है कि बाहर से जो भी बैक्टीरिया वायरस आता है उसके अगेंस्ट फाइट करना। तो उसके लिए वो जो अपनी इम्यून सिस्टम है उसके पास एक मैकेनिज्म होता है जिससे वो डिफरेंशिएट कर पाते हैं कि अपनी बॉडी की सेल और बाहर से आई हुई सेल दोनों को अलग समझने के लिए उनमें एक मैकेनिज्म होता है। लेकिन कभी कभी वो मैकेनिज्म में गड़बड़ी हो जाती है, उसके वजह से जो अपनी इम्यूनिटी है वो अपने खुद के बॉडी के सेल्स को ही बाहर वाला समझ के उसके ऊपर अटैक करते हैं। इसी को ऑटो इम्यून कंडीशन बोलते हैं और Inflammatory arthritis उसी का एक पार्ट है। इसमें Inflammatory arthritis में सौ से ज़्यादा अलग अलग टाइप होते हैं। वो डिपेंड करते हैं कि कौन से टाइप के सेल में प्रॉब्लम है और उसका अलग अलग सिम्टम, उसका अलग अलग प्रेजेंटेशन हो सकते हैं। सबसे कॉमन जो हमें पता है उसमें rheumatoid arthritis, psoriatic arthritis, ankylosing spondylitis ये आते हैं। और दूसरा एक कॉमन आजकल हम देखते हैं, कोई भी वायरल इन्फेक्शन होने के बाद लोगों के जोड़ पकड़ते हैं, सूजन आती है और कभी कभी कुछ हफ्ते या महीनों तक उनको तकलीफ होती है, उसे पोस्ट वायरल arthritis ऐसे बोलते हैं। तो ये मेन टाइप है arthritis के। तो उसमें बॉडी के जॉइंट्स में सूजन आती है और सुबह में जकड़न लगती है। तो घिसा वाला arthritis और Inflammatory arthritis दोनों में कैसे फ़र्क करें? तो घिसा वाला arthritis ओल्ड एज में देखा जाता है, इसमें ज़्यादा चलने के ऊपर, सीढ़ी चढ़ उतर करने के ऊपर घुटनों में दर्द हो सकता है। और जो सूजन का जो arthritis या गठिया है उसमें जोड़ों में सूजन रहता है और तकलीफ सुबह ज़्यादा रहती है। जब आप सुबह उठते हैं तो जोड़ों में जकड़न रहती है। आधे घंटे से ज़्यादा जकड़न रहना सुबह जोड़ों में ये नॉर्मल नहीं है। अगर आपका जकड़न सुबह जोड़ों में आधे घंटे से ज़्यादा चल रहा है या फिर आपके जोड़ों में सूजन आ रही है, हाथ के जोड़ों में, घुटनों में, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना होगा। तो ये नॉर्मल चीज़ें हैं जो जो डिफरेंशिएट करती है घिसा वाला arthritis और Inflammatory arthritis. अगर आपको ये सिम्टम है तो ये आपको डॉक्टर को दिखाना होगा। जो जो गठिया का बीमारी है, Inflammatory arthritis का बीमारी है, उसको जो डॉक्टर ट्रीट करते हैं उनको रूमेटोलॉजिस्ट बोलते हैं। ये एम डी मेडिसिन के बाद की सुपर स्पेशलिटी ट्रेनिंग होती है जिसमें स्पेसिफिकली arthritis के बारे में ही ट्रीटमेंट किया जाता है। तो अगर आपको ये सिम्टम्स है तो उसको आगे इवेलुएट किया जाता है, जिसमें कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं, हाँ, कुछ एक्सरे हो सकते हैं हाथ के, पैरों के, उसके ऊपर वो टेस्ट के ऊपर आपका डायग्नोसिस हो सकता है कि आपको इन्फ्लेमेटरी या सूजन वाला गठिया है या नहीं है। और अगर आपका डायग्नोसिस होता है कि आपको सूजन वाला गठिया है तो उसको बहुत अच्छी ट्रीटमेंट अवेलेबल है। लोगों में ये गलतफहमी है कि अगर गठिया हो जाता है या गठिया का बीमारी चालू हो जाता है तो उसको अच्छी ट्रीटमेंट नहीं है या फिर उसमें कुछ कर नहीं सकते। ये बहुत पुरानी बात है। अभी लास्ट बीस पच्चीस साल में इसमें इतने अच्छे अच्छे ट्रीटमेंट आए हैं कि डायग्नोसिस होने के बाद ट्रीटमेंट के साथ आप एकदम नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उसमें अलग अलग टाइप के मेडिसिन आते हैं जो आप आपके गठिया का कितना तक, तकलीफ है उसके मुताबिक हम उसको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। और उसको जैसे हम डायबिटीज़ में शुगर चेक करते हैं तीन महीने में एक बार, वैसे तीन महीने में एक बार ब्लड टेस्ट करके गठिया कितना कंट्रोल में है वो देख सकते हैं। दूसरी एक गलतफहमी या गठिया के ट्रीटमेंट के बारे में होती है कि उसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसा नहीं है, साइड इफ़ेक्ट तो हर दवा के हो सकते हैं, लेकिन साइड इफ़ेक्ट का प्रमाण सौ में एक या दो परसेंट इतना कम होता है। अट्ठानवे टू निन्यानवे परसेंट लोगों को साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। और अगर साइड इफ़ेक्ट हुए भी तो उनको हम मेडिसिन का डोज चेंज करके, थोड़ा कम करके या उसको अलग करके हम उसको मैनेज कर सकते हैं। लेकिन अगर हम गठिया की ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, उसको अगर इग्नोर करेंगे तो क्या हो सकता है? तो जो जोड़ में सूजन बनी रहती है वो जोड़ धीरे धीरे खराब होने लगता है। अगर आपके घुटनों में सूजन है लेकिन आप घुटनों उसको आप इग्नोर करते हैं तो धीरे धीरे चल के घुटना खराब हो जाएगा और आपको आगे चल के नी रिप्लेसमेंट सर्जरी का ज़रूरत पड़ेगा, जो आप टोटली प्रिवेंट कर सकते हैं बराबर और अर्ली ट्रीटमेंट के साथ। अगर आपके जोड़ में सूजन है तो आप घर पे उसके लिए क्या कर सकते हैं? तो आप उसको आइस पैक्स यूज़ कर सकते हैं, उसकी वजह से जो इन्फ्लेमेशन सूजन जोड़ में है वो थोड़ा कम हो सकता है। और जो जोड़ में सूजन है उसे आपको रेस्ट देना है। वो जोड़ में आप ज़्यादा उसको उसके ऊपर स्ट्रेस मत डालिए। वॉकिंग, रनिंग कुछ दिन के लिए आप होल्ड कर सकते हैं। ये करने के बाद भी अगर आपका स्वेलिंग कम नहीं होता है तो आपको डॉक्टर की सलाह लेनी ज़रूरी है। तो अभी हमने जाना कि arthritis के क्या प्रकार होते हैं, उसके क्या लक्षण होते हैं और उसके लिए ट्रीटमेंट के लिए क्या कर सकते हैं। इसके बारे में अगर आपको और कोई शंका या और कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम आपको जल्दी से जल्दी उसका आंसर करेंगे। धन्यवाद।